हाई गाईज वेलकम बैक तो माई चानल तानिस ग्लामकेशन और थाइंस पर स्टॉपिंग बाई तो आज मैं आप लोग के साथ और एक रिवीव वीडियो शेयर करने वाली हूँ क्योंकि इस वीडियो में आप लोग को दो प्रोड़क्स के बारे में बताने वाले हूँ और यह दो प्रोड़क्स एक है शैंपू एक है है हैर मास्क और यह जो शैंपू और हैर मास्क है actually guys ये जो shampoo and hair mask है इसे मैं last one and a half month से use कर ली हूँ इसलिए मुझे लगा कि इसके बारे में एक review आप लोग के साथ share कर दू so अगर आप लोग जानना चाहते हैं ये दो products कैसा है then इस video को end तक जरूर देखिएगा and आज इस video में एक shout out है which means I am going to mention one of my subscribers name at the end of this video पर अभी फिलाल जल्दी से video start करते है पर वीडियो में move on करने से पहले make sure आप लोग मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले नीचे उस रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके जो के बिलकुल फी है and उसके बगल में एक छोटा सा notification bell icon है उस भी ज़रूर प्रेस करिएगा and जैसे ही आप लोग उस notification bell icon पे क्लिक करेंगे आप लोग को तीन option मिलेगा and उन option में से आप लोग को all पे क्लिक करना है and उसके बाद से आप लोग मेरे हर एक आने वाले वीडियो से notified रहेंगे so guys यह जो शैंपू है यह है लोरियल प्रोफेशनल की तरफ से जैसे कि मैंने पहले भी कहा है and लोरियल प्रोफेशनल का जो ब्रैंड है इस ब्रैंड के प्रोड़क्स बरे बरे सालों में यूज होते है and इस शैंपू का फुल नेम है सीरी एक्सपर्ट B6 Plus Biotin In-Process Shampoo वह है Biotin and B6 यह दो एक्चली विटामिन होते है जो कि हम लोग के हैर के लिए बहुत ही अच्छा है and Biotin हम लोग के हैर ग्रोफ के लिए बहुत ही हैडपूल होता है तो भी मैं आप लोग को इसका पैकेजिंग के बारे में थोरा सा बता देती हूँ जैसे कि आप लोग देख सकते हो यह प्लास्टिक बोटर में आता है पर इसका जो प्लास्टिक का क्वालिटी है गाइस बहुत ही अच्छा है बहुत ही स्टर्डी टाइप का पैकेजिंग है बिल्कुल भी फ्लीमसी नहीं है इसका ओपनिंग क्लोजर इस तरह से है यहां पे नुजल है यहां से प्रोड़क्ट बहार आता है जैसे आप लोग इस कैप को प्रेस करोगे इस तरह से यह प्रोड़क्ट अच्छे से लॉक हो जाएगा पैकेजिंग है थोड़ा सा भी गिरेगा नहीं अगर आप लोग इसे अपने बैग में कैरी करना चाते हैं तो आराम से कैरी कर सकते हैं और इसके पीछे सब डिटेल्स दिया हुआ है जैसे हाव तो यूज इन्रीडियन्स एक्सपाइडी डेट अन मनफैक्टरिंग डेट quantity and pricing यह सब कुछ अच्छे से पीछे mention किया हुआ है and सामने इसका ब्रैंडिंग है so yeah this is how the packaging looks like so अभी बात करते हैं इसके pricing and quantity के so यह जो bottle आप लोग देख रहे हो guys यह छोटा size है and इस पे हमें 300 ml of product मिलता है and इसका price 635 rupees है I know guys इसका pricing थोड़ा सा ज्यादा है थोड़ा सा expensive है पर यह जो shampoo है guys बहुत अच्छा है मैं खुद इसे use कर रही हूँ इसलिए I know and मुझे अगर कोई product अच्छा लगता है तो वो product मैं आप लोग के साथ जरूर share करती हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि अगर कोई अच्छा product मैं use कर रही हूँ तो उसे आप लोग के साथ share करना चाहिए तक कि अगर आप लोग भी चाहे उसे आराम से use कर सकते हैं इनसा क्लोरियल प्रोफेशनल का जो brand है इस brand के सारे products थोड़ा सा pricey होता है अगर मैं बात करूँ इस shampoo की ये shampoo भी थोड़ा सा pricey है I know but guys ये work बहुत अच्छे से करता है अगर आपका hair fall हो रहा है या आपका hair freezy हो गया है दिन मैं कहूंगे आप लोग इस shampoo को एक बात जरूर ट्राइ कीजिए I hope आप लोग को जरूर help मिलेगा क्योंकि बीच में मेरा इतना ज्यादा hair fall हो रहा था और उसके साथ मेरा hair freezy भी हो गया था तब मैं ये shampoo ट्राइ की and guys it works for me like magic बहुत अच्छे से काम किया and ये shampoo मुझे सच में बहुत पसंद आया and ये आपके hair को strengthen भी करता है and जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है anti-breakage strengthening for fragile hair तो ये जो इसका क्लेमिंग है ये एकदम 100% तक सही है आप लोग इसे जरूर एक बार ट्राइ कीजिए अगर आपका इस तरह का कोई problem है then इसका जो shelf life है guys वो 3 years तक है यहाँ पे 2019 से 2022 तक है so 3 years ही हुआ so इसका shelf life 3 years है इस shampoo का जो consistency है guys वो भी normal consistency है दूसरे shampoo की तरह ज्यादा thin भी नहीं है ज्यादा thick भी नहीं है normal जैसा shampoo होता है वैसा ही है and यह shampoo pink color में आता है बहुत ही प्यारा सा color है and इसका smell guys बहुत ही अच्छा है and आज अगर आप shampoo करते हो तो इसका smell आपके hair में 2 दिन तक तो रहे गा ही and बहुत ही अच्छा सा smell है बहुत ही mild smell है ज्यादा overpowering नहीं है मुझे specially बहुत अच्छा लगता है इसका smell and यह shampoo अच्छे से lather भी करता है जिसके विज़े से आप लोग को ज्यादा quantity में भी लेना नहीं होगा so अगर आप लोग हफते में एक से दो बार shampoo करते हैं then यह वाला bottle आप लोग को 2 माहिने तक आराम से चल जाएगा अगर मैं इस shampoo की claiming के बारे में बात करूँ तो यह claim करता है कि यह breakage को रोकता है and fragile hair को strengthen करता है तो मैं कहूंगी guys इसका जो claiming है वो एकदम 100% सही है यह जैसा claim करता है यह उसे हिसाब से work करता है so इसका claiming एकदम सही है इस shampoo को कैसे use करते है मैं आप लोग को वो भी बता देती हूँ so guys normally जैसे हम लोग shampoo use करते है इस shampoo को भी वैसे ही use करना है हम लोग को पहले अपने hair को wet कर लेना है then थोड़ा सा shampoo लेके wet hair में अच्छे से evenly spread कर लेना है and जैसे ही shampoo ladder करने लगेगा हम लोग को अपने बालों को अच्छे से पानी से धो लेना है and that's it अभी मैं बात करते हूँ इस hair mask के बारे में so जो ये shampoo है जिस variant में ये shampoo आता है इसी same variant में ये hair mask भी आता है so आप लोग अगर packaging देखोगे तो उपता चल रहा होगा आप लोग को ये दोनों का packaging similar है and अगर आप ये shampoo यूज कर रहे हो और अगर आप कोई hair mask लगाना चाहते है then आपको ये ही same hair mask लगाना होगा इसी variant का जो hair mask आता है ये ही hair mask लगाना होगा आपको ये दूसरे variant का hair mask नहीं लगा सकते है so अगर मैं इसके packaging के बारे में बात करूँ तो आप लोग देख सकते हो guys इस shampoo के साथ इस shampoo के साथ काफी similar packaging है color वगेरा सब कुछ same है सिर्फ ये bottle में आता है और ये mask टब में आता है सामने इसकी branding है and पीछे इसके सारे details mention किया हुआ है इसका quantity, shelf life, pricing, expiry and manufacturing date how to use सब कुछ पीछे दिया हुआ है and अगर मैं बात करूँ इसके quantity के तो हमें यहां पे मिल रहा है 250 ml of product जिसका price is 780 रूपीज इसको इस तरह से घुमा के खोलना परता है इस तरह से घुमा के खोलना परता है and आप लोग देख सकते हो इसकी product कुछ इस तरह से दिखने में है अभी मैं आप लोग को बताती हूँ कि इस hair mask को आप लोग को use कैसे करना है इस hair mask को आप लोग दो तरीके से use कर सकते है first as a conditioner and second as a hair mask अगर आप लोग इसे conditioner जैसे use करना चाहते है then normally आप अपने hair को shampoo करने के बाद थोरा सा amount लेके जैसे आप normally conditioner use करते है वैसे ही आप अपने hair में लगाए scalp में मत लगाए सिर्फ अपने hair में लगाए hair की length में then 2-3 मनर तक wait कीजिए and then अच्छे से पानी से दो लीजिए अगर आप लोग इसे as a hair mask यूज करना चाहते है then पहले आपको अपने hair को shampoo कर लेना है then उसके बाद टावल राई कर लीजिए अपने hair को then उसके बाद इस hair mask को अपने hair पे apply कीजिए पर scalp पे नहीं guys मैं बार बार कह रहे हूँ सिर्फ अपने hair के length पे apply करना होगा and then 30 minutes तक wait कीजिए and then थंडे पानी से अच्छे से अपने hair को wash कर लीजिए so this is the way इस product को use करने के बाद आपका जो hair है वो बहुत ही soft fill करेगा and मैं इसे as a conditioner use करती हूँ उसी से मेरा hair एकदम soft हो जाता है मुझे अपने hair को हमेशा लगता है कि मैं touch करके रखू I just love my hair बहुत अच्छा product है guys मुझे personally बहुत पसंद आया इसलिए मैं आप लोग को भी highly recommend करते हूँ कि आप लोग भी जरूर इसे एक बार try करके देखिए I hope आप लोग को भी पसंद आएगा So guys that's all for today's video यही था आज का review video I hope यह video आप लोग को पसंद आएगा आप लोग के लिए helpful रहेगा अगर सच में यह video आप लोग के लिए helpful रहे है पसंद आएगा इस video को like and share जरूर कीजिएगा And आज इस video में जो shout out है यानि जो subscriber का नाम मैं लेने वाली हूँ वो है खांदान खान Dear आप मुझे कई बार request किया थे कि मैं आपका नाम मेरे वीडियो में लू So आज मैं finally आपका नाम ले ली हूँ I hope you are happy now And guys अगर आप लोग भी चाहते हैं कि मैं आप लोग का नाम भी अपने वीडियो में लू Then वो भी हो सकता है आप लोग मुझे नीचे comment section में बता सकते है And उसके साथ साथ आप लोग को मेरे subscriber बनना पड़ेगा And that's it This is the simple tool So yeah guys मैं इस वीडियो को यही पर खतम करती हूँ फिर मिलती हूँ बहुत जल्दी मेरे नेक्स्ट वीडियो के साथ Till then Bye Bye Take care See you Stay blessed